जय हिंद दोस्तों, न्यूज़ SACH SE SACH TAK में आप सभी का स्वागत है। और अभी हम लोग उपस्थित है सिवान जिला पचरुखी प्रखंड के सुरवाला पंचायत के सरपंच सह पचरुखी प्रखंड के सरपंच संघ के अध्यक्ष वीरेश तिवारी जी के यहाँ माधवापुर में। और यहाँ गोपालगंज के कुचायकोट के जो वर्तमान विधायक है जदयू के पप्पू पांडे जी उपस्थित हैं और उनसे जानेंगे क्या कुछ विशेष और यहाँ उपस्थित है क्या कारणों से। सर, सबसे पहले न्यूज़ SACH SE SACH TAK में आपका स्वागत है।
धन्यवाद। देखिए, मैं जो यहाँ पे आया हूँ सरपंच साहब के यहाँ, बहुत पुराना पुराना रिलेशन हम लोग का इस परिवार से है। और जो बाबा जो थे जिनका स्वर्गवास हो गया, मैं ईश्वर से कामना करूँगा कि भगवान उनके आत्मा को शांति प्रदान करें। और हम लोग के गार्जियन के रूप में थे वो, बहुत पुराना संबंध इस परिवार से है और अच्छा रिलेशन हम लोग का रहा है और आगे भी रहेगा।
सर, जैसे कि विधायक जी का कहना है कि जो वीरेश तिवारी जी के पिताजी थे उनसे इनका व्यक्तिगत संबंध था और उसी के नाते यहाँ पे आए हैं। और विधायक जी, इसके अलग से जानना चाहेंगे, क्या अभी जो वर्तमान सरकार है, नई सरकार बनी है महागठबंधन की सरकार, महागठबंधन की सरकार में गोपालगंज, आपके विशेष गोपालगंज की बात करें तो वहाँ पे कल के डीएम महोदय को मुख्यमंत्री जी के द्वारा शराब जो कानून है उसके पुख्ती रूप से लागू करने के लिए पुरस्कार दिया गया। क्या उस चीज़ को सिवान में भी देखते हैं? सिवान और गोपालगंज में क्या देखते हैं?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा जो शराबबंदी लागू किया गया, इससे आम जनमानस को इससे फ़ायदा है। पहले कहीं भी शादी विवाह होता था, ऑर्केस्ट्रा में लोग जाते थे तो दारू के नशा में लोग फायरिंग करते थे, उससे किसी न किसी को गोली लगती थी। लेकिन कुछ अभी दारू माफिया जो हैं वह कुछ गलत कर रहे हैं, जिस पर सरकार सख्त कार्रवाई करेगी। और गोपालगंज के जो जिला अधिकारी को जो सम्मानित किया गया है माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा, तो वहाँ यूपी और बिहार का बॉर्डर है और अधिकांश उधर से राजस्थान वगैरह दूसरे दूसरे स्टेट से सब दारू के लिए सब गलत काम करता है लोग। और उसमें जो गोपालगंज की जो प्रशासन है वो बहुत सख्त है और लगभग वो तो हमारे विधानसभा में ही पड़ता है। और वहाँ आए दिन गाड़ी पर लदे हुए ट्रक पकड़ी जाती है, उसको जब्त किया जाता है और इस पर कार्रवाई होती है। और यहाँ का भी जो प्रशासन है वो भी सख्त है भाई। पूरे बिहार में जब दारू बंद है तो ऐसा थोड़ा है कि गोपालगंज में बंद होगा और सिवान में चालू होगा, चारों तरफ बंद है। अब जिसको नहीं दिखाई देता है नहीं देखे।
सर, विपक्षी कह रहे हैं कि आप होम डिलीवरी है, क्या इसको कितना सही मानते हैं आप?
अब विपक्षी का काम क्या होता है? विपक्षी तो ही ना बोलेगा। हम आम को कहेंगे तो इमली बताएगा वो। इसका मतलब कि होम डिलीवरी का काम वही लोग करते हैं, उनको होम डिलीवरी दिखाई देता है।
अच्छा सर, कहीं ना कहीं शराब बंदी पे सख्ती कहीं बीते दिन जो उपचुनाव हुआ गोपालगंज में, जिसमें आपकी पार्टी की हार हुई, कहीं ना कहीं शराबबंदी पे सख्ती उसका कारण तो नहीं ना है सर?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, कुछ गलत लोग हमेशा शुरू से रहे हैं और आज भी हैं और आने वाले भविष्य में भी रहेंगे। इसको आप और हम नकार नहीं सकते हैं। कोई भी काम अगर आप अच्छा करते हैं तो उसमें कुछ लोग होते हैं जिनकी मानसिकता केवल गलत सोच होती है, वो केवल गलत सोचते हैं और गलत करते भी हैं। तो आप कुछ भी कर लीजिएगा तो तो शुरू से रहा एक आध आदमी तो गलत रहते ही हैं। और जहाँ तक चुनाव की बात है तो जो महागठबंधन का जो हमारे प्रत्याशी मोहन जी थे, उनको जो अठारह उन्नीस सौ वोट से जो वो चुनाव हार गए, उसका कारण कुछ बहुत नहीं है। सुभाष सिंह जी लगातार चार बार से वहाँ विधायक रहे, कुछ समय पैथिक वोट जो है उनके साथ जुड़ गया। बाकी हम लोग चुनाव लड़ने में कमी नहीं की। और मार्जिन देखिएगा तो इसके पहले जब भी चुनाव हुआ है तो वोट परसेंटेज कम होता था, लेकिन इस बार तो हम लोग मात्र सत्रह अठारह सौ वोट से चुनाव हारे। आने वाले समय में वह फिर महागठबंधन के खाते में वो जाएगा सीट।
अच्छा सर, बात करते हैं कुढ़नी अगर उपचुनाव की, तो वहाँ पे क्या स्थिति है सर?
कुढ़नी अभी हम गए नहीं हैं, हम आपको उनतीस तारीख के बाद, अट्ठाईस के बाद हम जाएँगे। आज सत्ताईस है ना?
जी बताइए।
हाँ, तो अट्ठाईस तारीख के बाद हम जाएँगे। वहाँ हमारी पार्टी चुनाव जीतेगी, महागठबंधन का वहाँ जो चुनाव, हाँ जदयू का तो महागठबंधन का ना हुआ, चुनाव हम लोग जीतेंगे, अच्छे वोट से चुनाव जीतेंगे।
आप ही के जदयू का ही वहाँ पे उम्मीदवार है। अच्छा सर, बात करते हैं नए सरकार में बहुत सारी योजनाएँ आ रही है, जनता के लिए, आपके गोपालगंज की जनता के लिए क्या विशेष योजना है नई सरकार में?
बहुत कुछ है हमारे यहाँ, बहुत कुछ हुआ है और बहुत कुछ होने वाला भी है।
मुख्य रूप से आपकी क्या योजनाएँ हैं यहाँ?
अरे हमारे विधानसभा में तो कोई काम है बाकी नहीं, तो हम क्या बताएँगे। हमारे विधानसभा इंजीनियरिंग कॉलेज है, पॉलिटेक्निक है, सैनिक विद्यालय है, हॉस्पिटल है और मेडिकल कॉलेज हो गया हमारे ज़िले में। अब बाकी क्या है? और आने वाला जो भी हमारा सरकार है वो तो काम करती है। और माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो बिहार के लिए जो काम किया और आगे भी करेंगे, उनका विकास पुरुष नाम ही है भाई, विकास से ही जाने जाते हैं।
अच्छा सर, चलते चलते एक सवाल, सिवान, आप गोपालगंज के हैं, सिवान आके कैसा लग रहा है सर? सिवान और गोपालगंज में आपको क्या डिफरेंस लग रहा है?
अरे सिवान में तो हमारा सब संबंधी लोग हैं, तो सिवान गोपाल अंतर क्या होता है? छपरा सिवान गोपालगंज देखिएगा कोई अंतर नहीं है, सब सारे लोग एक परिवार के लोग हैं। और सिवान ऐसा थोड़े कि हम पहली बार आए हैं, मुड़ी में जितना बाल होगा उससे अधिक भी यहाँ के लोग हमारे, हम लोगों के चाहने वाले लोग हैं और यहाँ हम लोग हमेशा आते आते जाते हैं, हर सुख दुख में आते जाते हैं।
चलिए, ये थे पप्पू पांडे जी जो गोपालगंज के वर्तमान विधायक हैं और ये अभी सिवान में उपस्थित है वीरेश तिवारी जी के यहाँ। थोड़ा बहुत इनसे जानेंगे क्या उपलब्ध है, आखिर क्यों आए हैं विधायक जी यहाँ पे।
सर सबसे पहले न्यूज़ SACH SE SACH में आपका स्वागत है।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
सर विधायक जी आए हैं, कुछ विशेष?
विधायक जी हम लोग के भाई हैं, खून का रिश्ता है, विशेष क्या है? आज से थोड़े आते हैं। विधायक जी जब छोटे थे तब ये से यहाँ आते जाते हैं। चाचा से जो सतीश चाचा हैं, जो हम लोग के आन मान शान हैं, उन वो यहाँ पे चाचा से बहुत बड़ा अच्छा संबंध था। दोनों दोस्त थे, एक मित्र थे, एक साथ खाना पीना सब, उठना बैठना सब था। चाचा के मरने के बाद भी हमेशा जब भी मौका मिलता है, सतीश बाबा और पप्पू भैया जब ये पटना जाते हैं, यहाँ आते हैं, हम लोग के आरा मिल पे आते जाते रहते हैं। तो ये कोई खास थोड़े है, हम लोग का खून का रिश्ता है।
चलिए बात करते हैं, जैसे इन्होंने कहा सतीश बाबा, क्या बहुत सारी सूचनाएं निकल रही है कि सतीश बाबा जल्द ही आने वाला है, क्या कुछ है सर, सच्चाई क्या है?
तुरंत निकलने वाले हैं। झूठा केस में फंसाया गया था, कितना दिन तक झूठा केस में फंसा के रखेंगे लोग? सच सच होता है। बाबा आ रहे हैं, हम लोग के आन मान शान।
चलिए वीरेश तिवारी जी ये बहुत बड़ा खुलासा कर रहे हैं कि जल्द से जल्द बाबा आने वाले हैं, क्या संभावना है सर, क्या कब तक?
एक हफ्ता के अंदर।
एक हफ्ता के अंदर बाबा आ रहे हैं। अभी सुरवाला पंचायत के वर्तमान मुखिया यहाँ पे उपलब्ध है, उनसे भी थोड़ा बहुत जानेंगे। सर सबसे पहले न्यूज़ SACH SE SACH TAK में आपका स्वागत है।
आपको भी स्वागत है।
सर कैसा लग रहा है आपके यहाँ जब वर्तमान जो गोपालगंज के विधायक जी आए हैं आए हैं आपके यहाँ?
सबसे पहले सुरवाला पंचायत में विधायक जी का हार्दिक स्वागत है। आप बहुत खुशी हुई विधायक जी को यहाँ आगमन होने से।
जैसे कि सरपंच साहब कह रहे हैं कि बाबा जल्द ही आने वाले हैं, क्या है, क्या सच्चाई है सर?
बिल्कुल बहुत जल्दी, ये तो एक हफ्ता का है, हमको लग रहा है चौबीस घंटे में आएंगे।
चलिए तो मुखिया जी का कहना है कि बाबा संभवतः 24 घंटा के अंदर आ सकते हैं, बल्कि आगे की खबरों के लिए जुड़ी रहिए और हम लोग जल्द ही दिखाएंगे, बाबा आएंगे वो भी। बाकी न्यूज़ SACH SE SACH TAK जुड़ने के लिए आप सभी का, विधायक जी का, सरपंच साहब का, मुखिया जी का, आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद। जय हिंद।